नमस्कार दोस्तों मैं हूं प्रिकाश प्रजापती आज हम आपको लेके चलने पंजाब की और पंजाब में कांगरीश के पूर प्रदेश अध्यक नवजोद सिंग सिद्धू के खिलाब सीज नेतृत की नज़र टेड़ी हो गई है सिद्धू लंबे समय से पार्टी विरोधी बयान देने में जुटे हुए हैं मगर अब पार्टी नेतृत की ओर से उनके खिलाफ कारवाई टै मानी जा रही है पंजाब में विधानसवा चुनाव के दोरन उनके उल्टे सीधे बयानों के कारण पार्टी को भारी नुक्सान उठाना पड़ा था अब उनके खिलाब सिकायतों का पुलिंदा पार्टी की अध्यक सोनिया गांदी के पास पहुँच गया है कांगरेश अध्यक्स ने इस पूरे मामले को पार्टी के अनुशाशन समिती के पास भीज दिया है अब कांगरेश नेत्रत की ओर से जड़ ही सिध्दू के खिलाब कारवाई किये जाने की आशंग का जताई जा रही है सिद्दू के प्रदेश अध्यक्ष रहने के दोरान पार्टी को विधान सबा चुनाब में करारा जटका लगा था और सिद्दू खुद भी अपने सियासी जीवन की पहली हाथ जहलने के लिए मजबूर हो गई थे दरसल कांग्रेश की पंजाब इताई का मामला काफी दिनों से पार्टी के सिष नेतरत के लिए मुसीबत बना हुआ है विधान सबा चुनाब के दोरान भी सिद्दू नसीधा बयान देने में जुटे हुए थे तब पार्टी की जुटतर जटाने और सियासी नुकसान के अशनका से कांग्रेश नेतरत ने उनके खिलाब कारवाई करने से परहिज किया था सिद्दू को पिछले साल जुलाई में परदेश अध्यक्ष के पद्व की कमान सोपी थी परदेश अध्यक्ष बनने के बाद सिद्दू ने अपनी ही पार्टी और अपनी ही सरकार के फैसली पर सवाल खड़े करके पार्टी की चुनावी संभावना को चमकर पलीता लगाया पार्टी नेतरत की ओस से सीम का चेहरा घोशित किये गए चन्डजी सीख चन्डी को लेकर भी अपनी सभाव में सवाल खड़े की ये पार्टी की करारी हार के बाद हलाकि इस नेतरत के निर्देश पर उन्होंने अध्यक्ष पर जरूर छोड़ दिया था मगर वे अभी भी पार्टी की मीटियों को लिकर सवाल खड़ी करने में जुटे हुए तो दोस्तो जल्दी ही कांग्रेश हाई कमाल से सिद्धू के खिलाब कोई बड़ा आदेश आ सकता है हमें आपके कमेंट्स का भी इंतिजार रहेगा हमें अवश्य कमेंट्स करें तब तक के लिए नमस्कार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें